हेयर फॉल रुक जाए और हेयर ग्रोथ होने लग जाए, और क्या चाहिए राइट? Alps Goodness का ये anti hair fall scalp serum इन सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है। अब इसे मैंने कैसे यूज किया है वो देख लेते हैं। Cloves, bay leaves and curry leaves, ये सारी की सारी इंग्रेडिएंट्स नेचुरल हैं और आपके हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छे हैं। बस पंद्रह मिनट के लिए इसे बॉईल कीजिए और इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे हमारा मैजिकल इंग्रेडिएंट। अब आप चाहें तो इस anti hair fall scalp serum को डायरेक्टली अपने स्कैल्प में भी लगा सकते हैं। तीन से चार बूंद आपके पूरे स्कैल्प के लिए इनफ हो जाएगी, इतने अच्छे से पेनिट्रेट होता है। इसका ये जो फॉर्मूला है ना, non oily non sticky formula है, बहुत अच्छे से आपके पूरे स्कैल्प में हो जाएगा। तीन से चार ड्रॉप इनफ हो जाएगा। अब मैंने जो स्कैल्प ट्रीटमेंट के लिए वाटर बनाया है इसको आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने बनाया है, आप आराम से इसे एक से डेढ़ हफ्ते तक रख सकते हैं। तो मैंने इसमें थोड़ा ज़्यादा दस बूंद तक मिलाई हुई है।
ये
बहुत ही बेहतरीन कॉम्बिनेशन है नेचर एंड साइंस का। इसमें 3% redensyl है जो कि एक प्लांट बेस्ड कंपाउंड है। इसमें जो मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं ना, वो टारगेट करते हैं हमारे हेयर फॉलिकल्स को और हेयर ग्रोथ को बूस्ट करने का काम करते हैं। न्यू बेबी हेयर्स आप देख सकते हैं थ्री मंथ्स में अगर आप इसको लगातार यूज करते हैं ना तो थ्री मंथ्स के अंदर आपको new hair growth visible. Application सिर्फ और सिर्फ स्कैल्प पर करना है और अच्छे से इसको मसाज देना है अपने स्कैल्प पे। अगर ओवरनाइट छोड़ देते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आने वाला है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप इसे लगाकर एक से दो घंटे के बाद भी अपना हेयर वॉश कर सकते हैं। एक बहुत ही बढ़िया ट्रीटमेंट मिलने वाला है आपके स्कैल्प को। आपकी स्कैल्प ना सिर्फ क्लीन रहेगी बल्कि आपका हेयर फॉल कंट्रोल हो जाएगा, आपके न्यू हेयर ग्रोथ हो जाएगी। हाँ, हेयर ग्रोथ होने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, तीन मंथ का टाइम दीजिएगा इसको, लेकिन हेयर फॉल जो है ना, ट्रस्ट मी, दो से तीन बार यूज़ करने में ही आपका हेयर फॉल आपको विजिबल हो जाएगा, अच्छे से रिजल्ट की कम हो रहा है हेयर फॉल आपका। डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, पर्पल पे अवेलेबल है ये प्रोडक्ट। कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट करिए।